देंगू में होने वाली प्लेटलेट्स काउंट को बढ़ाए कुरोना में लापकारी बारा मासी फल कीवी कीवी देंगू होने पर प्लेटलेट्स काउंट बढ़ाने या वाइरल इंफेक्शन से दूर रहने के लिए रामवार और्श्थी के रूप कांग करते हैं इवी में एंटी इंफ्लेमेंटरी एंटी ओक्सिडेंट की साथता विटामिन पी, सीट, विटामिन सीट, फाइवर कैल्शियम, पोटेशियम, कार्बो हाईडरेल, फास्पोरल, मैजमिंशियम, कापर, जिंग, नियासी, राइवोफ्लोरिट, पीटा कैरोडेल, आजी पोश् किसी भी जग्ति को विविन्ग रोभों से दूर रखने में बहुत मदब दखे हैं, कीवी स्वाद में हलका सा खटा मेठा पल है, जो आपकी सेहत के लिए कई प्रकार से लाप रदत, कीवी अपने खटे मीठे स्वाद के कारण में, विविन्ग प्रकार के व्यंजनों में क कीवी का प्रयोग किया जा सकता है, रूट सलाद में भी कीवी का प्रयोग कर सकते हैं, कीवी का पूरा फल यानि छिलका, पूदा और बीज भी सेवन किया जा सकता है, आईए अब बात करते हैं कीवी फल खाने से, इससे होने वाले लाबों के, प्रति दिन एक कीवी खाने स शरीक को विभिन्न बिमारियों से बचाया जा सकता है। सर्दी में इम्मिनिटी को मजबूत करने के लिए सेवन जरूर करना चाहिए। यह आपके स्वाथ और सेहत दोनों के लिए एक फाइदेमन सौधा है। सर्दी में फल खाते समय सोचना पड़ता है कि कौन सा फल खाएं। जिससे स्वाथ्थी की दुष्टी से फाइदेमन को। कीवी एक ऐसा फल है जो फूरे साल को प्लब दिलाता है। आप किसी भी मौसम में कीवी बास जेवन कर समतो है। कीवी खाने से आपका इम्म्यून सिस्टम मस्भूश होता है। जिससे आपका शुले अनेक रोगों से लड़ने की शंका प्राप्त करता है। कुरोना से बचने के लिए भी आपकी इम्म्यूनिटी पावर स्ट्रॉंग होनी चाहिए। ऐसे में कीवी को आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। कीवी खाने में स्वाधिस्ट भी होता है। और आपकी इम्म्यूनिटी को बहुत चल्द स्ट्रॉंग भी करता है। गुरते के मरीजों को कीवी फल का सेवन नहीं करना चाहिए। दरसल कीवी में पोटेशियम मौजूद होता है। जो किड्नी की बिमारी में नुकसान पहुचाता है। किड्नी के मरीजों को पोटेशियम की कम से कम मात्रा का सेवन करना चाहिए। ये सला हमारे आयरवेदिक गर्ण्टों में भी दी गई है। कीवी का अधिक सेवन करने से एक्योग पैंक्रियाटर टाइम के पलशानी भी हो जाती है। इस समस्थ्या में पैंक्रियास में सूजन आ सकती है। और व्यक्ति को पेट में दर्ज भी हो सकता है। कीवी में मौजूद पाइवन की अधिक्ता, से डाइरिया, पेटर, जी मिसलाना, उल्टियाना जैसी समस्थ्याओं से भी सामना करना पड़ सकता है। कीवी का वग्यानिक नाम एक्टी नीडिया, टैलेसी ओस्वा, एक्टी नीडिया, सीड, कुलका पल माना जाता है। आएए अब बात करते हैं कीवी फल खाने से, इससे होने वाले लाबों, प्रति दिन एक कीवी खाने से शरीट को विबिन्द बिमारियों से बचाया जा सकता है। सर्दियों में इम्मुनिटी को मजबूर करने के लिए सेवन जरूर करना जाए। ये आपके स्वास्त और सेहत दोनों के लिए एक पाइदे मन्द स्वाधा है। सर्दी में फल खाते समय सोचना पड़ता है कि कौन सा फल खाए। जिससे स्वास्तिकी डश्टी से पाइदे मन्द को कीवी एक ऐसा फल है इसे पूरे साल उप्रत रहता है। आप किसी भी मौसम में कीवी का सेवन कर सकते है। कीवी खाने से आपका इम्यून सिस्टम मस्पूत होता है जिसके आपका शरीप अनेक रोगों से लड़ने की शमता प्राप्त करता है। कुरोना से बचने के लिए भी आपकी इम्यूनिटी पावर स्ट्रॉंग होनी चाहिए। ऐसे में कीवी को आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। कीवी खाने में स्वाधिष्ट भी होता है और आपकी इम्यूनिटी को बहुत चल्च स्ट्रॉंग भी करता है। कीवी दिल की भिमारियों रख चाप में ब्रद्धी की समस्या को दूर करता है। इसके लिए आपको एक कीवी प्रति दिन सेवन करना चाहिए। प्राते काल खाली पेट कीवी का सेवन हमारी तुच्छा के लिए भी पाइदे मनधाना जाता है। चुकि कीवी में विटामिन C, विटामिन K जैसे अन्य कई पोश्चक तर पाए जाते हैं जो स्कीन सैल्स को बहतर बनाते हैं। जिन लोगों को किसी खास मौकी के लिए अपने आपको तियार करना हो उन्हें सुबह एक कीवी का सेवन जरूर करना चाहिए। कीवी खाने से शरी से विशावत प्रदार्टों का बाहार निकाने में मदद मिलती है। प्रति दिन कीवी का सेवन करने से सुचा समकदार और जूर्यों से दूर रहती है। पेट की कर्मी और अलसर जैसे बिमार्यों से दूर रहने के लिए भीयर पर बहुत ही उप्योगी माना चाहिए। कीवी में भरपूर मातरा में आयरं और खॉलिक ऐसे पाया जाता है। जिससे गर्वक्ती महिलाओं को बहुत लाब होता है। कीवी का सेवन करने से मदुमे को नियल दिर्ट किया जा सकता है। प्रति दिन सुबह शाम एक कीवी का सेवन करने से खून में दुल्कोज की मात्रा कम हो जाती है। कीवी जोडों के दर्द, हटियों के दर्द को दूर करने में भी मददगार सावित होता है। कीवी मानसिक तनाओ बैक्टेरिया और वायरस के अचानक होने वाले हमलों से भी बचाता है। कीवी का एक फल प्रति दिन सेवन करने से बाल काले, घने और बालों का चड़ना रुप जाता है। वह असमे में होने वाले सफीर बार से भी मुक्ति मिलती है। कैंसर की रोगियों को ऑक्सिटेंटिट तनाओ से लड़ने की आफशक्ता पड़ी है। इसके लिए उन्हें प्रति दिन कम से कम दो कीवी का सेवन जरूर करने जाएगे। सर्दी जुखाम में प्रति दिन एक कीवी खाने से स्वास लेने में परशानी और सर्दी जुखाम में भी लाब होता है। यदि इस प्रकार अपने आहार में कीवी को करेंगे शामिल तो हो जाएंगे सेहस्से माला माला। कीवी को अप अनानास आम और स्ट्रॉवेरी के साथ मिलाकर ताजा फरलो का कॉक्टेल बना कीवी को फालत, सेव और नाश्पाथी के साथ मिलाकर इसका जूस बनाकर इसे अपने डाइट में शामिल करें। कीवी आम अनार के लाल दाने अनानास के छोटे छोटे पीज कर लें और इसमें शहर्द मिलाकर सेवन करें बहुत लाब होगा शहर्द किसी भी फल या सब्जी के गुरों को बूस्ट करने का काम करता है कीवी को स्लाइस करके प्रिजर में रख दें इन्हें गर्मी के दिनों में स्नैक्स या मिठाई के रूप में सेवन करें इम्मुनिटी पावर पढ़ेगी कीवी को सलाइस में मिलाकर भी भोजन के साथ खाया जा सकता है कीवी को नीबू और काला नमक मिलाकर खाने से भी लाब होता है देंगू होने पर प्रति दिन दो कीवी सुवे और शाम सेवन करने से रक्स की कमी बहुत जल दूर होती है और रोगपती रोधक शमता में भी प्रस्थी होती है यह जानकारी आपको कैसी लजी कमेंट बॉक्स में जरूर लिए यदि आप किसी जड़ी बुटी साख सबसी पल मेवे पेड़ पौदे के विश्य में उनके अरवधी खलाव गुर वह उनकी चिक सब चार के विश्य में जानना चाते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिए हम आपके द्वारा मांगी गई जानकारी देने का पूरा पैयाद करेंगे किसी भी प्रकार के प्रयोग के पूर्ट अपने आयरवेदिक लैर यचिक सबसे सलाम अवश्य लिए शरवानी फिल्म प्रोडक्शन एवं आस्थर के आको चानल परिवार का कोई भी सबस्त्य किसी भी लाभानी के लिए उस्तरगाई नहीं होका जाहें काना को आना ही पड़ा है थर नहीं कहानी सिर्फ आस्था के आसूद चैनल पर यदि आपने चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सबस्क्राइब करें आस्था के आसूद दिवानगी प्रभु प्यार की दिवानगी प्रेम की दिवानगी आस्मा पर उड़ने की दिवानगी लक्ष पाने की दिवानगी देखना न भूले आपका अपना चैनल दिवानगी आज है सबस्क्राइब करें हर बार एक नहीं कहानी कहानी प्रभु प्रेम की कहानी इश् नानि नाथियो वाली हर बैस्त तिवार देखना ना भूले सिर्प आस्था ध्यासुद चैनल पर असाते रहे हसते रहे नानि नाथियो वाली आज ही सब्सकाइब करें आप तो अपना चैनल आस्था क्यासुद ग्यान धीप दिन को जिसे न चैन था, न रात को आराम था, दिल में एक दर्द लिए फित सुबह साम था, पथ की अपनी जान देके, जान हम में ढाल गया, उसका ही तो स्वामी धयानन्द स्वामी नाम था, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज ही सब्सक्राइब करें, आश्टा के आशू, आपका अपना यूटूब चैनल से,